अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है Transcription. ये Transcription का फर्स्ट लेक्चर है। इसके अंदर हम लोग देखते हैं कि Transcription क्या होता है। Transcription का एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें DNA के डबल स्ट्रैंडेड DNA से एक सिंगल स्ट्रैंड RNA की फॉर्मेशन की जाती है। Process of formation of all types of RNA, all types of RNA from a DNA template is called transcription. Eukaryote और prokaryotic ऑर्गेनिजम्स के अंदर डिफरेंट टाइप के RNA प्रेजेंट होते हैं। mRNA, transfer RNA, ribosomal RNA, snRNA, miRNA, इसके अलावा भी और बहुत से टाइप के RNA प्रेजेंट होते हैं। जितने भी RNA हों, जितने भी टाइप के RNA हों, उन सब की सिंथेसिस का जो प्रोसेस होता है उसको बोला जाता है Transcription. यानी कि डबल स्टैंडर्ड DNA, DNA जो होता है वो एक डबल स्ट्रैंड होता है, लेकिन डबल स्ट्रैंड में से सिर्फ एक सिंगल स्ट्रैंड जो है वो यूज होता है RNA की फॉर्मेशन के लिए, उसको बोला जाता है DNA टेम्पलेट और उस प्रोसेस को बोला जाता है Transcription. अब ये Transcription का जो प्रोसेस होता है ये ज्यादातर सेल डिवीजन के टाइम पर ड्यूरिंग इंटरफेस हो रहा होता है। उसके अलावा based on need of cell, need of cell का क्या मतलब है, देखें Transcription के प्रोसेस में RNA की सिंथेसिस होती है। RNA बनाने का पर्पस क्या होता है? RNA बनाने का पर्पस ये होता है कि RNA को यूज करते हुए आगे ट्रांसलेशन के प्रोसेस में प्रोटीन की सिंथेसिस की जाए। अल्टीमेटली गोल ये होता है प्रोटीन की सिंथेसिस करना। अब कुछ ऐसी प्रोटीन, ऐसी जीन्स होती हैं, ऐसी प्रोटीन्स होती है जिनकी हर वक्त ज़रूरत नहीं होती है, और कुछ ऐसी प्रोटीन्स होती है जिनकी हर टाइम पर ज़रूरत होती है। तो वो प्रोटीन जिनकी हर टाइम पर ज़रूरत होती है उनके, उनके लिए जो RNA की फॉर्मेशन होती है वो हर टाइम पर होती रहेगी, यानी कि वो कॉन्टिन्यूसली Transcription का प्रोसेस होता रहेगा उन जीन्स के लिए, उन प्रोटीन्स के लिए। जीन है, जीन से आगे RNA बनेगा, RNA से प्रोटीन बनेगा। मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे हीमोग्लोबिन प्रोटीन है। अब हीमोग्लोबिन प्रोटीन की हर वक्त बॉडी के अंदर जरूरत होती है, उसने क्या करना होता है, उसने ब्लड कैरी, उसने ऑक्सीजन कैरी, एक प्रोटीन है जिसने पूरी बॉडी के अंदर जो है वो ऑक्सीजन को सप्लाई करना होता है। तो हीमोग्लोबिन की जो जीन होती है उसकी Transcription हर टाइम पर होती रहती है। Transcription होगी तो आगे से हीमोग्लोबिन जो प्रोटीन है वो बनेगी। तो वो जो Transcription है का प्रोसेस है हीमोग्लोबिन के लिए, ऐसे ग्लाइकोलाइसिस के लिए, ग्लाइकोलाइसिस का भी जो प्रोसेस होता है वो भी हमारी बॉडी के अंदर हर टाइम पर हो रहा होता है। ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस के अंदर जितने भी एंजाइम्स है, प्रोटीन्स वगैरह इन्वॉल्व है, उनकी सिंथेसिस हर टाइम पर हो रही होती है। तो वो उन जीन्स के लिए जो Transcription का प्रोसेस है वो हर टाइम पर होता रहता है। उसके अलावा कुछ ऐसी जीन्स होती है जिनकी हर टाइम पर ज़रूरत नहीं होती है।
जब उनकी ज़रूरत होती है तब उनका Transcription का प्रोसेस जो है वो एक्टिवेट हो जाता है और जब उनकी ज़रूरत नहीं होती तो डीएक्टिवेट कर दिया जाता है। इसी वजह से कहा जाता है जो Transcription का प्रोसेस है वो नीड बेस है, यानी कि सेल की नीड पर भी बेस कर रहा होता है कि जब किसी प्रोटीन की ज़रूरत है तो उस वक्त उस प्रोटीन की, यानी कि उस प्रोटीन की जो जीन है उसके, उसको ट्रांसक्राइब कर लिया जाएगा और जब ज़रूरत नहीं है तो उसको ट्रांसक्राइब नहीं किया जाएगा। अब Transcription प्रोसेस के कुछ की पॉइंट्स को, की प्रिंसिपल्स को डिस्कस करते हैं। There are five key principle for RNA transcription. RNA की Transcription के लिए जो पांच हैं वो की प्रिंसिपल्स होते हैं या जिन्हें फंडामेंटल रूल्स भी कहा जाता है फॉर RNA Transcription. सबसे पहले है this process always begin at a specific point known as promoter. अब DNA है, DNA में से ऐसा नहीं होता कि किसी भी पॉइंट पर रेंडमली जो है वो Transcription का प्रोसेस स्टार्ट हो जाए, ऐसा नहीं होता, बल्कि क्या होता है कि पूरे DNA में से एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है जिसे promoter रीजन कहा जाता है, उससे आगे जो है वो Transcription का प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो वो पॉइंट, वो स्पेसिफिक पॉइंट जहां से एक्चुअल में Transcription का प्रोसेस स्टार्ट होता है उसे कहा जाता है promoter. और promoter रीजन से ही आगे वाली जो हिस्सा होता है DNA का वो ट्रांसक्राइब होगा। ऐसा नहीं होता कि पूरे DNA है उसमें से रेंडमली कोई भी एक जगह है वहां से RNA बनना स्टार्ट हो जाए। इन सबको आगे हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है only one strand of DNA is use as a template. DNA के दो स्ट्रैंड्स होते हैं, DNA डबल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल है। उन दोनों स्ट्रैंड में से सिर्फ एक स्ट्रैंड होता है जो कि RNA की सिंथेसिस के लिए यूज होता है, और वो स्ट्रैंड जो कि RNA की सिंथेसिस के लिए यूज होता है उसको बोला जाता है template strand. तो दोनों स्ट्रैंड में से ऐसा नहीं होता कि दोनों स्ट्रैंड जो हैं वो ही RNA के, दोनों ही RNA के सिंथेसिस में इन्वॉल्व हो जाए, ऐसा नहीं होता, बल्कि क्या होता है दोनों स्ट्रैंड में से कोई एक स्ट्रैंड होता है और वो कौन सा स्ट्रैंड होता है उसको आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। और सिर्फ एक ही स्ट्रैंड जो है वो DNA की Transcription के लिए क्यों जरूरी होता है, RNA की Transcription के लिए क्यों जरूरी होता है, इसको भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है transcription always proceed in five to three direction. Transcription का जो प्रोसेस होता है वो हमेशा five to three direction move कर रहा होता है। Five to three direction move करने का मतलब ये होता है कि जो बनने वाला RNA है, जो नया RNA बनेगा उसकी डायरेक्शन जो होती है वो फाइव टू थ्री होती है, यानी कि सबसे पहले फाइव प्राइम एंड जो RNA का होता है वो बनेगा और उससे बाद में क्या होगा, बिल्कुल लास्ट में जो होगा थ्री एंड वाला बनेगा। इसीलिए ये जो कहा जाता है ना transcription always proceed in a five to three direction, ये जो लाइन यूज होती है ये अकॉर्डिंग टू RNA use होती है, यानी कि RNA को रिप्रेजेंट कर रही होती है। जो बनने वाला RNA है वो उसका जो सबसे पहले फाइव प्राइम एंड पर उसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस की एडिशन होगी, सबसे ज्यादा लास्ट पर जो होगी वो थ्री प्राइम एंड पर होगी।
इसीलिए Transcription का जो प्रोसेस होता है वो बनने वाले RNA के मुताबिक कहा जाता है कि transcription always proceed in a five to three direction. Fourth point है transcription is catalysed by an enzyme DNA dependent RNA polymerase. Transcription के प्रोसेस बहुत इजी है और इसमें सबसे ज़्यादा जो मज़े वाली बात ये है वो ये है कि इस पूरे Transcription के प्रोसेस में सिर्फ एक ही RNA, एक ही एंजाइम यूज हो रहा होता है जो कि होता है RNA polymerase. अब इस RNA polymerase को DNA डिपेंडेंट क्यों कहा जाता है? देखिए RNA polymerase क्या है, एक एंजाइम है और हमें किस तरह से पता चल रहा है कि ये एंजाइम है। देखिए इसके लास्ट में क्या आ रहा है, ए एस ई। हमें ये पता है कि जब भी किसी वर्ड के लास्ट में ए एस ई आ जाए तो वो किसको रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है एंजाइम को। तो RNA polymerase एक एंजाइम है। अब एंजाइम है, एंजाइम का क्या काम होता है कि उसने किसी ना किसी सबस्ट्रेट के ऊपर वर्किंग करनी होती है। तो इसका सबस्ट्रेट कौन सा होगा RNA polymerase का, वो होगा DNA. इसी वजह से कहा जाता है DNA dependent RNA polymerase एक ऐसा RNA polymerase enzyme जो कि जिसका सबस्ट्रेट कौन सा है, DNA है। इसी वजह से पूरा नाम इसका क्या है, DNA dependent RNA polymerase. Last point है, only a single segment of DNA is transcribed at a time. एक वक्त में सिर्फ एक ही सेगमेंट जो है DNA का वो ट्रांसक्राइब होगा Transcription के रिजल्ट में, Transcription के प्रोसेस में। जब रेप्लिकेशन को डिस्कस करते हैं तो उस वक्त हम लोग क्या देखते हैं कि पूरे का पूरा जो DNA है वो पूरे का पूरा DNA का जो सेगमेंट है यानी कि पूरा जो DNA है वो क्या होता है, रेप्लिकेट होता है। एक दफा रेप्लिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो उसने एंड कब होना है, वो क-, कब खत्म होगा जो रेप्लिकेशन का प्रोसेस है, जब पूरा DNA जो है वो रेप्लिकेट कर जाता है। लेकिन Transcription के प्रोसेस में ऐसा नहीं होता। Transcription के प्रोसेस में क्या होता है, पूरा एक DNA है, उस DNA में से सिर्फ एक स्मॉल सेगमेंट होगा, एक ख़ास सेगमेंट होता है, पर्टिकुलर सेगमेंट होता है जिसने ट्रांसक्राइब होना होता है और वो Transcription जो होती है वो एट अ टाइम ए मतलब एक वक्त में एक ही सेगमेंट की Transcription हो रही होती है, वो बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होता है। वो किस तरह से होता है उसको भी आगे हम लोग डिस्कस करते हैं। हम ये जो सारे के सारे पॉइंट हैं इन सबको हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आपको DNA के दो स्ट्रैंड नजर आ रहे हैं। दोनों स्ट्रैंड क्या हैं, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। कॉम्प्लीमेंट्री का क्या मतलब होता है, एक दूसरे के ऑपोजिट है। देखिए जो ऊपर वाला स्ट्रैंड है उसकी पोलैरिटी है फाइव टू थ्री, वो फाइव प्राइम एंड से मूव कर रहा है थ्री डैश की तरफ, जबकि जो नीचे वाला स्ट्रैंड है उसकी पोलैरिटी है थ्री टू फाइव, वो थ्री डायरेक्शन से फाइव की तरफ मूव कर रहा है। और इसी तरह इनकी जो DNA का सीक्वेंस है यानी कि इनके अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस है वो भी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, एक दूसरे के ऑपोजिट है।
ऊपर वाले स्टैंड में अगर एडिनिन प्रेजेंट है तो नीचे वाले में थायामीन प्रेजेंट है, ऊपर थायामीन है तो नीचे वाले में एडिनिन है, ऊपर वाले में गवानीन है तो नीचे वाले में क्या है, साइटोसिन है। एक दूसरे के बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट्री है, एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट है। अब इन्हीं दोनों स्टैंड में से एक स्टैंड होता है जो कि RNA की सिंथेसिस के लिए यूज होता है। वो स्टैंड जो कि RNA की सिंथेसिस के लिए यूज होता है उसको कहते हैं template strand. और दूसरा स्टैंड जो कि RNA की सिंथेसिस में किसी तरह की पार्टिसिपेशन नहीं करता वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है नॉन टेम्पलेट। अब जो template strand होता है इसी के अकॉर्डिंग क्या होता है, इसी के अकॉर्डिंग RNA बनता है। लेकिन क्या होता है, बनने वाला जो RNA होता है वो template strand के ऑपोजिट होता है, यानी कि उसके कॉम्प्लीमेंट्री होता है। सीक्वेंस भी न्यूक्लियोटाइड का कॉम्प्लीमेंट्री होता है और उसके साथ साथ जो पोलैरिटी होती है वो भी कॉम्प्लीमेंट्री होगी, यानी कि ऑपोजिट होगा। आसान लैंग्वेज में आपको समझा रही हूँ कि जो बनने वाला RNA है वो टेम्पलेट DNA का बिल्कुल ऑपोजिट होगा। देखिए किस तरह से, ये RNA है, ये जो ग्रीन कलर का आपको नजर आ रहा है ये RNA है। सबसे पहले इनकी पोलैरिटी को डिस्कस करते हैं। देखिए template strand, template DNA और जो RNA है उसकी पोलैरिटी एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट होगी, जस्ट लाइक that. देखिए जहां पर RNA का 5 प्राइम एंड है वहीं पर DNA का क्या है, टेम्पलेट DNA का 3 प्राइम एंड है। और जहां पर जिस साइड पर RNA का 3 वाला पार्ट है यानी कि 3 डैश एंड है वहीं पर टेम्पलेट का क्या है, 5 प्राइम एंड है। तो पोलैरिटी एक दूसरे की क्या है, ऑपोजिट है। इसी तरह जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस होता है वो भी एक दूसरे के ऑपोजिट होता है। टेम्पलेट DNA में गवानीन था तो उससे जो बनने वाला RNA है उसमें क्या लगेगा, उसमें साइटोसिन लगेगा। अगर टेम्पलेट DNA में थायामीन है तो जब RNA की RNA की सिंथेसिस होगी तो वहां पर जो RNA polymerase है वो किसको ऐड करेगा, वो करेगा एडेनिन को। जहां पर एडेनिन लगी हुई है वहां पर क्या होगा, वहां पर ये मैं आपको एक मिनट हाईलाइट करके भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर एडेनिन लगी हुई है DNA के अंदर, लेकिन ऊपर क्या लगेगा, यूरासिल लगेगा। थायामिन क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि RNA के अंदर थायामिन प्रेजेंट नहीं होती। क्या प्रेजेंट होता है, यूरासिल प्रेजेंट होता है। तो इसलिए क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस भी ऑपोजिट होगा। इसी वजह से कहा जाता है ये जो टेम्पलेट है ये बिल्कुल क्या होता है, ये RNA के कॉम्प्लीमेंट्री होता है, या ये कह लें कि जो बनने वाला RNA होता है वो टेम्पलेट DNA के कॉम्प्लीमेंट्री होता है, यानी कि ऑपोजिट होता है। अब ये जो template strand होता है इसके लिए और भी टर्म यूज होती हैं, और वो कौन कौन सी हैं, वो है एंटीसेंस।
एंटी सेंस स्ट्रैंड भी कहा जाता है। इसको एंटी सेंस स्ट्रैंड क्यों कहा जाता है? देखिए दोनों की क्या है, सेंस ऑपोजिट है। RNA की और टेम्पलेट DNA की जो सेंस है वो बिल्कुल ऑपोजिट है। टेम्पलेट DNA में क्या था, यहाँ पर गवानीन लगी हुई थी, गवानीन का न्यूक्लियोटाइड था, तो बनने वाले RNA में क्या लग गया, क्या अटैच हुआ, वो वहां पर अटैच हो गया साइटोसिन। इसी वजह से इसे कहा जाता है कि ये क्या है, एक दूसरे के एंटी सेंस है। एंटी सेंस मीन जिनकी सेंस जो है वो एक दूसरे से ऑपोजिट है। उसके साथ साथ क्या होता है, इसके लिए एक और भी टर्म यूज होती है, that is non coding strand. Non coding strand भी कहा जाता है क्योंकि इनका कोड भी नहीं मैच कर रहा। न्यूक्लियोटाइड का कोड यही होता है ना, सीक्वेंस जो अब न्यूक्लियोटाइड का अगर हम लोग टेम्पलेट के अंदर देखें कोड क्या है, thymine, adenine, C T A G A, जबकि RNA का कोड जो है वो बिल्कुल ऑपोजिट है। तो इसी वजह से कहा जाता है कि ये टेम्पलेट और जो RNA है वो एक दूसरे के क्या है, नॉन कोडिंग है, यानी कि इनकी कोड मैच नहीं कर रहा, इसलिए टेम्पलेट के लिए, टेम्पलेट DNA के लिए एक और भी टर्म यूज होती है, that is non coding strand. अब हम लोग बात करते हैं नॉन टेम्पलेट की। जो नॉन टेम्पलेट होता है वो उसका और RNA का क्या रिलेशनशिप होता है। नॉन टेम्पलेट DNA RNA की कॉपी होता है, यानी कि RNA जो होता है वो नॉन टेम्पलेट DNA की बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी होते हैं। सबसे पहले इनकी पोलैरिटी को डिस्कस करते हैं। देखिए इनकी पोलैरिटी बिल्कुल सेम सेम है। जहां पर टेम्पलेट DNA का जिस साइड पर फाइव प्राइम एंड है वहीं पर RNA का उसी साइड पर क्या है, फाइव प्राइम एंड है। इसी तरह थ्री प्राइम एंड भी दोनों का सेम है। इसीलिए कहा जाता है कि RNA जो है वो टेम्पलेट का, नॉन टेम्पलेट का क्या है, कॉपी है। उसके साथ साथ जो सीक्वेंस नॉन टेम्पलेट DNA का होता है वही एग्जैक्ट सीक्वेंस जो है वो RNA के अंदर प्रेजेंट होता है। देखें ऊपर साइटोसिन प्रेजेंट है, नॉन टेम्पलेट DNA के अंदर साइटोसिन प्रेजेंट है तो RNA के अंदर भी साइटोसिन है। गवानीन है तो नीचे भी RNA में भी क्या है, गवानीन है। ऊपर थायामीन है तो थायामीन की जगह एडिशन किसकी होगी, यूरासिल की होगी। ऊपर एडेनिन है तो नीचे भी क्या है, एडेनिन है। बिल्कुल क्या क्या है, सेम है। डिफरेंस कहां पर आ रहा है, डिफरेंस सिर्फ आ रहा है थायामीन और यूरासिल में, क्योंकि नॉन टेम्पलेट DNA है, DNA में थायामीन प्रेजेंट होता है, जबकि जो RNA होता है RNA में थायामीन नहीं होता, उसकी जगह कौन सी बेस होती है, उसकी जगह बेस होती है यूरासिल। इसी वजह से जो नॉन टेम्पलेट DNA है इसके लिए भी और जो है, इसके लिए भी और नेम यूज होते हैं, और वो कौन कौन से हैं, सेंस स्ट्रैंड।
नॉन टेम्पलेट को सेंस स्ट्रैंड क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी और जो बनने वाला RNA होता है उनकी सेंस बिल्कुल सेम सेम होती है। देखिए आपने यहाँ पर देखा ना, ऊपर भी साइटोसिन प्रेजेंट है, नीचे भी साइटोसिन है, ऊपर भी गवानीन है, नीचे भी गवानीन है, यानी कि RNA में भी गवानीन है, वही न्यूक्लियोटाइड की सेंस है, उस वही सीक्वेंस है जो कि नॉन टेम्पलेट DNA के अंदर प्रेजेंट होता है। इसी वजह से इसे कहा जाता है सेंस स्ट्रैंड। और इनकी जो कोडिंग है, कोडिंग भी बिल्कुल सेम है। इसी वजह से नॉन template strand के लिए दो और नाम यूज होते हैं, वो कौन कौन से हैं? सेंस स्ट्रैंड, कोडिंग स्ट्रैंड, जबकि टेम्पलेट के लिए होता है template strand, anti sense strand और नॉन कोडिंग स्ट्रैंड। अब ये है कि जो नॉन template strand होता है वो बिल्कुल RNA जो होता है वो नॉन टेम्पलेट का कॉपी होता है। जिस तरह का सीक्वेंस नॉन टेम्पलेट DNA के अंदर प्रेजेंट होगा, उसके स्ट्रैंड के अंदर न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होगा, वैसा ही सीक्वेंस जो है वो RNA के अंदर प्रेजेंट होगा। इसी वजह से कहा जाता है RNA is always copy to the non template strand. फर्क सिर्फ कहाँ आता है? फर्क सिर्फ यूरासिल में आता है कि नॉन टेम्पलेट के अंदर थायामीन प्रेजेंट होगी तो जो RNA बनेगा उसके अंदर यूरासिल होगी। जबकि जो template strand होता है वो क्या होता है, उसका और RNA का क्या रिलेशनशिप होता है? उनका रिलेशनशिप होता है complementary relationship. RNA is always complementary to the template strand. RNA जो होता है वो template strand का कॉम्प्लीमेंट्री होता है, यानी कि ऑपोजिट होता है। अगर टेम्पलेट के अंदर गवानीन प्रेजेंट है तो जो बनने वाला RNA होगा वहां पर किसकी एडिशन होगी? वहां पर साइटोसिन की एडिशन होगी। अब एक और चीज, ये जो स्ट्रैंड है इनके हमें टेम्पलेट और नॉन टेम्पलेट तो बहुत इजीली याद रहते हैं। जो बाकी नाम है sense strand, coding strand, anti sense और नॉन कोडिंग स्ट्रैंड, ये कंफ्यूजन, कंफ्यूज कर देते हैं कि समझ नहीं आता कि सेंस कौन सा है और एंटी सेंस कौन सा है। इसके लिए आपका लिए एक न्यूमोनिक है, वो आपने क्या करना है, एक आसान सी ट्रिक है, बस आपने एक वर्ड याद रखना है और वो आपने याद रखना है NTSC, National Testing Service Centre. National Testing Service Centre से आपने क्या याद रखना है, आपने नॉन टेम्पलेट DNA के स्ट्रैंड्स के बाकी दो नाम भी याद रखने हैं। एन से, एन टी से नॉन टेम्पलेट, एस रिप्रेजेंट करता है सेंस को और सी रिप्रेजेंट करता है कोडिंग को। तो, तो आपने किस तरह से याद रखना है, नेशनल टेस्टिंग सर्विस सेंटर से आपने याद रखना है non template sense strand, sense coding strand. इसी तरह जो टेम्पलेट है उसके लिए आपने एक वर्ड याद रखना है, that is stand.
टेन किसको रिप्रेजेंट करता है? Template, antisense, non coding. I hope कि ये जो निमोनिक है, ये जो ट्रिक है, ये आपके लिए हेल्पफुल होंगे और आपको याद रहेगा कि नॉन टेम्पलेट के और दूसरे नाम कौन से हैं और टेम्पलेट के दूसरे नाम कौन से हैं। अब डिस्कस करते हैं ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट को। ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट क्या होता है? देखिए, हमने पीछे एक पॉइंट को डिस्कस किया था, only single and small segment of DNA is transcribe. पूरे DNA में से सिर्फ एक छोटा सा पार्ट होता है जो कि ट्रांसक्राइब होता है, यानी कि जिसको यूज करके RNA की सिंथेसिस की जाती है। अब क्वेश्चन ये है कि किस तरह से डिसाइड होता है कि इतना बड़ा DNA है, उसमें से एक स्मॉल सा सेगमेंट जो है, छोटा सा पार्ट जो है, उसको यूज करते हुए RNA बनाना है। ये डिसीजन किस तरह से लिया जाता है और ये कौन डिसीजन लेता है? देखिए, कोई भी DNA है उसमें से जिस पार्ट को यूज करते हुए RNA बनाया जाता है उसको कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट। और ये जो ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है ये तीन कंपोनेंट के ऊपर कंसिस्ट कर रहा होता है, यानी कि ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट के अंदर के बेसिक तीन कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है promoter रीजन, दूसरा होता है टर्मिनेटर रीजन। Promoter रीजन और टर्मिनेटर रीजन के दरमियान वाला जो एरिया होता है उसे कहा जाता है स्ट्रक्चरल जीन। और ये जो स्ट्रक्चरल जीन होती है एक्चुअल में इसी के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है उसको यूज करते हुए RNA की सिंथेसिस की जाती है। Promoter रीजन वो रीजन है जहां से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होती है। टर्मिनेटर रीजन, टर्मिनेटर का मतलब नाम ही उसका बता रहा है उसके काम को, टर्मिनेटर मीन टर्मिनेशन होना, यानी कि यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन का जो प्रोसेस है वो खत्म हो जाता है। याद रखिएगा जो promoter रीजन है वो भी DNA का ही हिस्सा है, टर्मिनेटर रीजन भी जो है वो भी DNA का हिस्सा है। Promoter के अंदर भी, promoter रीजन के अंदर भी क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होगा। इसी तरह टर्मिनेटर रीजन है उसके अंदर भी न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होगा। लेकिन promoter रीजन के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है वो ट्रांसक्राइब नहीं होता, उससे RNA नहीं बनता। इसी तरह टर्मिनेटर के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है उस वो भी यूज नहीं होता RNA बनाने में, बल्कि क्या होता है promoter और टर्मिनेटर के दरमियान वाला जो हिस्सा है जिसे स्ट्रक्चरल जीन कहा जाता है, एक्चुअल में वो हिस्सा जो होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है वो यूज होता है RNA को बनाने के लिए। अब promoter को डिस्कस करते हैं, promoter क्या होता है। एक्चुअल में promoter ही वो रीजन होता है जहां पर RNA polymerase आके बाइंड करता है। RNA polymerase है क्या है, एंजाइम है, DNA डिपेंडेंट एंजाइम है, इसका पूरा नाम है DNA dependent RNA polymerase.
DNA के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अब क्या है promoter जो है वो क्या है, किसका हिस्सा है, वो DNA का हिस्सा है, DNA के ऊपर ही प्रेजेंट है promoter. अब RNA polymerase जो है वो यहाँ पर आके बाइंड करता है। अब RNA polymerase को किस तरह से पता चलता है कि ये promoter रीजन है? क्योंकि promoter रीजन के अंदर कुछ खास न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है। prokaryotes के अंदर अलग सीक्वेंस होता है, eukaryotes के अंदर अलग सीक्वेंस होता है। उसको हम लोग हमारे अपकमिंग लेक्चर्स के अंदर डिस्कस करेंगे, बाद में डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन से सीक्वेंस होते हैं। लेकिन अभी जो है, अभी वो बेसिक चीज़ों को हम लोग डिस्कस करते हैं। promoter के अंदर खास न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है, जिससे पता चल जाता है RNA polymerase को, अच्छा यहाँ से आगे एक जीन है जिसको यूज करते हुए हमने RNA बनाना है। यानी कि RNA polymerase जैसे ही promoter के साथ आके बाइंड करता है, उसको पता चल जाता है कि भाई यहाँ से आगे मैंने काम करना है, मेरी यहाँ से आगे ड्यूटी स्टार्ट हो गई है। तो RNA polymerase क्या करता है, promoter रीजन के ऊपर आके बाइंड करता है। promoter ही वो रीजन होता है जहां पर RNA polymerase की बाइंडिंग होती है और जहां से आगे transcription का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होता है। अब promoter रीजन जो है इसके कुछ स्पेशल काम होते हैं, उन कामों को डिस्कस करते हैं। ऐसे कह लें कि promoter जो है, promoter रीजन जो है, इसके अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट है उसकी कुछ खास तरह की जॉब होती है जो कि उसने परफॉर्म करनी होती है। वो कौन-कौन सी जॉब है? सबसे पहले promoter की जॉब होती है promoter डिसाइड, promoter ही डिसाइड करता है which one of two strand is to be use as a template. ये कौन डिसाइड करता है? ये promoter डिसाइड करता है कि दोनों DNA के स्ट्रैंड में से कौन सा यूज होगा टेम्पलेट DNA। टेम्पलेट कौन सा होता है? यानी कि DNA RNA बनाने के लिए कौन सा DNA का स्ट्रैंड यूज होगा। एक promoter की जॉब ये होती है। दूसरी promoter की जॉब ये होती है, it also decide the direction of transcription. यही डिसाइड करता है, promoter ही डिसाइड करता है कि RNA की, RNA transcription की जो डायरेक्शन होगी वो किस तरफ होगी। थर्ड इसका, इसकी जो जॉब है, इसका जो फंक्शन है वो ये है, promoter also determine the transcription start point. यही डिसाइड करता है कि transcription का स्टार्ट पॉइंट कौन सा होगा। मैंने आपको बताया कि promoter के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होता है वो RNA बनाने में यूज नहीं होता। यानी कि promoter जो है अगर वो हमारे पास यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, यहाँ पर promoter का यहाँ पर कोई भी सीक्वेंस लगा हुआ है, let's suppose मैं जी की बात कर लेती हूँ, यहाँ पर जी ग्वानिन लगा हुआ है, तो ये जो RNA बनेगा वो ये वाला ग्वानिन को ट्रांसक्राइब नहीं करेगा, बल्कि क्या होगा, promoter रीजन का जहां पर एंड हो रहा है वहां पर आगे जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होगा, let's suppose यहाँ पर ये जो मैं यहाँ पर एडिनिन है, इससे ये जो एडिनिन है ये आगे से जो बनने वाला RNA होगा उसके अंदर इसके ऑपोजिट जो न्यूक्लियोटाइड की बेस है वो लगेगी। एडिनिन है, एडिनिन के ऑपोजिट जो होता है वो थायामीन लगता है, लेकिन जो RNA होता है RNA के अंदर थायामीन प्रेजेंट नहीं होता, तो RNA के अंदर जो इसकी जगह पर कॉम्प्लीमेंट्री बेस लगेगी वो लगेगी यूरासिल। तो वो पॉइंट जहां से transcription स्टार्ट होती है उसको कहा जाता है पॉजिटिव वन। उसको क्या कहा जाता है? Transcription स्टार्ट पॉइंट, और इसको रिप्रेजेंट किससे किया जाता है? पॉजिटिव वन। पॉजिटिव वन से आगे वाला जितना भी हिस्सा है जब तक टर्मिनेटर नहीं आ जाता, यानी कि यहाँ तक का हिस्सा, वो सारे का सारा क्या होता है? स्ट्रक्चरल जीन होती है जिसने आगे RNA को बनाना होता है, और यही एक सेगमेंट होता है, स्मॉल सेगमेंट, जिससे आगे RNA की, यहीं से आगे RNA की क्या होगी? सिंथेसिस होगी। इसी के दरमियान में स्ट्रक्चरल जीन के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस प्रेजेंट होगा, हो सकता है वो हजार न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर का हो, ये भी हो सकता है दो हज़ार का, और ये भी हो सकता है पचास हज़ार न्यूक्लियोटाइड बेस इस छोटे से रीजन के अंदर, यानी कि promoter और टर्मिनेटर के दरमियान में प्रेजेंट होते हैं। ये डिफरेंट टाइप के जीन्स होती हैं, ये डिपेंड कर रहा होता है जीन के ऊपर कि कौन सी जीन है जिससे RNA की सिंथेसिस हो रही है। अब इन पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं कि किस तरह से promoter ये डिसाइड करता है कि DNA के दोनों स्ट्रैंड में से कौन सा strand as a template use होगा और transcription के प्रोसेस की डायरेक्शन क्या होगी, किस साइड पर प्रोसेस मूव करेगा। मोस्टली स्टूडेंट्स का ये कॉन्सेप्ट होता है कि promoter स्ट्रक्चर जीन के लेफ्ट साइड पर प्रेजेंट होता है। ये ज़रूरी नहीं है कि promoter की लोकेशन हमेशा लेफ्ट साइड ही हो। बहुत से ऐसे केसेस होते हैं जिनमें जीन्स के promoter राइट साइड पर प्रेजेंट होते हैं। लेफ्ट और राइट किसी भी साइड पर promoter प्रेजेंट हो सकता है। Promoter ही वो रीजन होता है जिस पर RNA polymerase जो कि इस पूरे प्रोसेस को लीड करता है उसकी बाइंडिंग होती है, और उसके साथ ही transcription साइट जिसको पॉजिटिव वन से डिनोट करते हैं उससे transcription का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। इस एंजाइम RNA polymerase की एक नेचर होती है, ये हमेशा थ्री टू फाइव डायरेक्शन में मूव करता है। अगर मैं बुकिश लैंग्वेज यूज करूं, लेहिंजर और लिपनकोट में एक लाइन लिखी हुई है, RNA polymerase read the template strand three to five end. Move करना, रीड करना एक ही बात है। RNA polymerase आगे आगे मूव करता है, टेम्पलेट DNA पर न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस को रीड करता है और उसके अकॉर्डिंग कॉम्प्लीमेंट्री न्यूक्लियोटाइड बेस को ऐड करता है RNA में। अब क्वेश्चन ये है कि कैसे डिसाइड होता है DNA के दोनों स्ट्रैंड में से कौन सा यूज होगा एज अ टेम्पलेट।
देखें, promoter DNA का ही एक पार्ट है जो डी जो दोनों स्ट्रैंड्स के ऊपर प्रेजेंट होता है। Promoter एक स्ट्रैंड के ऊपर प्रेजेंट नहीं होता। अगर आप नंबर वन ये डायग्राम के अंदर नंबर वन जीन को देखें तो इसमें लेफ्ट साइड पर promoter ऊपर वाले स्ट्रैंड के फाइव एंड और नीचे वाले स्ट्रैंड के थ्री एंड पर प्रेजेंट है। लेकिन सिर्फ एक RNA को बनाने के लिए यूज होता है, सिर्फ एक ही स्ट्रैंड जो है वो RNA की सिंथेसिस में यूज होता है। RNA polymerase three to five move करता है। अगर हम लोग ऊपर वाले स्ट्रैंड की बात करें, ऊपर वाले स्ट्रैंड में promoter फाइव एंड पर प्रेजेंट है और और अगर इसको एज अ टेम्पलेट यूज करें तो RNA polymerase मूव ही नहीं करेगा, क्योंकि RNA polymerase three to five lead करता है। RNA polymerase हमेशा न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस को थ्री टू फाइव मूव करता है, इसीलिए promoter जिस स्ट्रैंड के थ्री एंड की तरफ प्रेजेंट होगा वही यूज होगा एज अ टेम्पलेट। और Transcription की डायरेक्शन भी इसी के अकॉर्डिंग होती है। अगर हम लोग नंबर वन जीन में देखें, Transcription की डायरेक्शन लेफ्ट से राइट साइड होगी, क्योंकि promoter template strand के left side three prime end की तरफ प्रेजेंट है और इससे बनने वाला RNA template strand के बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होगा। इसी तरह अगर सेकंड जीन की बात करें, सेकंड जीन में promoter template strand के राइट साइड पर थ्री प्राइम एंड की तरफ प्रेजेंट है, तो Transcription की जो डायरेक्शन होगी वो राइट से लेफ्ट की तरफ होगी और RNA polymerase राइट से लेफ्ट की तरफ मूव करेगा और इससे जो बनने वाला RNA होगा वो बिल्कुल template strand के कॉम्प्लीमेंट्री होगा। तो इसी तरह ये जो promoter होता है, promoter की जो promoter सीक्वेंस होता है, इसकी जॉब्स होती हैं, ये डिसाइड करता है कि दोनों स्ट्रैंड में से टेम्पलेट कौन सा यूज होगा और Transcription की डायरेक्शन क्या होगी। अब कुछ और टर्मिनोलॉजीज है जिनको डिस्कस करते हैं, वो है upstream और सेकंड है downstream. ये क्या होती हैं? देखिए, हमारे पास जो Transcription साइट होती है वो होती है पॉजिटिव वन। पॉजिटिव वन से क्या होता है, Transcription का जो प्रोसेस होता है वो स्टार्ट होता है। अब ये जो पॉजिटिव वन साइट है, यहाँ से लेकर बिल्कुल एंड तक, जहां तक जीन ने ट्रांसक्राइब होना होता है, उस वहां तक का जो एरिया होता है वो कहलाता है downstream. ठीक है, पॉजिटिव वन से यानी कि जो कि Transcription साइट है वहां से बिल्कुल एंड तक, जहां तक कोई एक जीन जो है जिसने ट्रांसक्राइब होना है वहां तक का जो एरिया होता है वो कहलाता है downstream. इसी तरह पॉजिटिव वन से लेकर जो पीछे वाला पॉजिटिव वन के जो बैक साइड वाला एरिया होता है यानी कि जो promoter वाला रीजन होता है वो कहलाता है upstream. अब ये जो upstream होते हैं, upstream के अंदर जितने भी न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस आता है उसको रिप्रेजेंट किया जाता है नेगेटिव से। देखिए पॉजिटिव वन है, पॉजिटिव वन के अगर हम लोग बैक साइड पर जाएं तो क्या होगा, negative one, negative two, negative three, जहां तक promoter रीजन है वो सारे का सारा न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस इसके अंदर आ जाएगा। वो क्या कहलाता है? upstream. और जो downstream वाला एरिया होता है, यानी कि पॉजिटिव वन से आगे वाला जो रीजन होता है वो सारे का सारा होता है पॉजिटिव। पॉजिटिव टू, क्योंकि पॉजिटिव वन पहले आ गया है, positive two, positive three, positive four, ठीक है। इसी तरह अगर हम लोग नंबर टू जीन की बात करें तो नंबर टू जीन में ये वाला जो है वो है upstream, पॉजिटिव वन है, पॉजिटिव वन के जो promoter वाला रीजन है, promoter साइट है, वो सारे का सारा upstream में आ जाएगा और इसी के upstream के अंदर जितने भी न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस होता है उसको नेगेटिव से किया जाता है, यानी कि negative two, negative three, negative four आ जाएगा। जबकि पॉजिटिव वन से टर्मिनेशन की तरफ, टर्मिनेटर की तरफ का जो एरिया होता है वो हो-, कहलाता है downstream. अगर अब हमें ये बताना पड़े कि upstream कौन से स्ट्रैंड के किस एंड पर प्रेजेंट है, तो उसको हम लोग किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, किस तरह से बताएंगे। देखिए उसके लिए हम लोग बताएंगे upstream is the site at the three end of the template strand. Upstream वो साइट है जो कि थ्री एंड template strand के थ्री एंड के ऊपर यानी कि यहाँ पर प्रेजेंट है, और अगर हम लोग नॉन template strand की बात करें तो वो फाइव एंड पर प्रेजेंट होगी, यानी कि यहाँ पर प्रेजेंट होगी। upstream template strand के, ये template strand है नीचे वाला, template strand के थ्री एंड के ऊपर प्रेजेंट होती है, जबकि जो नॉन टेम्पलेट होता है उसके फाइव एंड के ऊपर प्रेजेंट होती है। इसी तरह अगर हम लोग downstream की बात करें तो जो downstream होती है वो वाली साइट जो कि template strand के फाइव एंड पर, ये template strand है, इसके फाइव एंड की तरफ और नॉन template strand के थ्री एंड की तरफ यानी कि इस तरफ प्रेजेंट है। इसी तरह अगर मैं आपको नीचे वाली जीन की नहीं यानी कि सेकंड जीन की बात बताऊं तो इसमें क्या होगा, इसमें जो upstream है वो template strand के थ्री एंड की तरफ और नॉन template strand के फाइव एंड की तरफ प्रेजेंट है। upstream की बात कर रही हूँ, अगर हम लोग दोनों स्ट्रैंड के रेफरेंस से बात करें। इसी तरह जो downstream है, downstream template strand के फाइव एंड पर और नॉन template strand के थ्री एंड के ऊपर प्रेजेंट होगी। तो वो सारे का सारा रीजन जो transcription साइट यानी कि पॉजिटिव वन से promoter रीजन की तरफ वाला साइट होती है वो सारे का सारा upstream आ जाता है, और पॉजिटिव वन से जो बिल्कुल टर्मिनेटर की तरफ रीजन होता है वो आता है, वो कहलाता है downstream, और RNA polymerase जो है वो downstream की तरफ मूव करता है।
RNA polymerase जो है वो downstream की तरफ मूव करेगा। क्यों? क्योंकि RNA polymerase जो है वो पॉजिटिव वन से आगे की तरफ मूव करता है, टर्मिनेटर की तरफ मूव करता है। RNA polymerase कभी भी upstream की तरफ मूव नहीं करेगा, क्योंकि upstream का जो भी रीजन होता है वो किस में आता है, वो promoter वाली साइड के अंदर आता है। और RNA polymerase कभी भी promoter की तरफ तो मूव करता ही नहीं है, यानी कि बैक साइड पर तो मूव करता नहीं है। RNA polymerase हमेशा टर्मिनेटर की तरफ मूव करता है, तो इसीलिए टर्म यूज होती है RNA polymerase always move downstream.